दोस्तों, IND ACADEMY में आप लोगों का स्वागत है। आज इस वीडियो के माध्यम से MPPSC और पीईबी से जुड़ी खबरों के बारे में परिचर्चा करेंगे। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि IND ACADEMY सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी बहुत ही सरल और आसान तरीके से करा रही है। चलिए आज के वीडियो पर चलते हैं। आज जैसा कि आप लोगों को खबर ने खबर में देखा भी होगा कि MPPSC दिसंबर तक विज्ञापन निकालेगा। देखिए खबर की अपन बात करते हैं। पीएससी के चेयरमैन, जो वर्तमान में पीएससी के चेयरमैन हैं भास्कर चौबे जी, इन्होंने क्या कहा कि इस साल को जीरो ईयर नहीं जाने देंगे। मतलब जो परीक्षा फरवरी में आनी थी वो अभी तक नहीं आ पाई, लेकिन अभी भी आई होप की उम्मीद इन्होंने बांध के रखी हुई है कि अभी तक इस साल को जीरो ईयर नहीं जाने देंगे। लेकिन आपको हम एक बात और बता दें, जो हमने पिछले वीडियो के माध्यम से अपना कवर भी किया था उस टॉपिक को, कि कहीं ना कहीं एक इन्होंने एक उम्मीद की किरण तो जगा दी है, लेकिन सबसे बड़ा मुद्दा आता है 9 सितंबर का, जो हमने आपको डेट बताई थी 9 सितंबर, क्योंकि आयोग पर एक नोटिस जारी कर दिया है, मतलब कि हाई इस पर नोटिस लगा हुआ है। 9 सितंबर को हाई कोर्ट में इसकी याचिका सुनवाई है और इस पर ओबीसी आरक्षण के विरुद्ध ये याचिका लगाई थी। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो आप इस न्यूज़ को एक बार देख सकते हैं। तो आपको इंतज़ार 9 सितंबर तक का करना होगा, क्योंकि उस दिन क्या होता है, निगाहें इसी पर टिकी हुई हैं। क्योंकि अगर कोई परिवर्तन होता है, सबसे बड़ी चीज़, अगर कोई परिवर्तन होता है तो आई होप कि नियमों में भी परिवर्तन होगा। जिस तरह से आप जुलाई से लेकर अभी तक देखते आ रहे हैं कि अप्रैल से लेकर उन्होंने कहा ये विकलांगों के नियम बदलेंगे, आरक्षण का जो 10% है सवर्ण आरक्षण, उनके नियम बदलेंगे, तो इसके चलते चलते परीक्षा अभी तक टलती हुई आ रही है। अगर फिर से 9 सितंबर को कोई परिवर्तन होता है तो फिर परीक्षा टलेगी, लेकिन अगर कोई परिवर्तन नहीं होता तो नियमों में कोई परिवर्तन नहीं होगा, नियम भी वैसे के वैसे ही रहेंगे। तो एक उम्मीद रहेगी कि अपनी आने वाले 1 से 1.5 महीने के अंदर नोटिफिकेशन मध्य प्रदेश पीएससी का आप देख सकते हैं। लेकिन यहाँ एक बात और कहना चाहूँगा, जैसा कि मुझे कमेंट के माध्यम से भी पूछा गया था कि इस साल सर वैकेंसी आएंगी या नहीं आएंगी, तो वहाँ भी मैंने एक ही बात कहा था कि वैकेंसी तो आएंगी और बहुत अच्छे पदों के साथ आएंगी, क्योंकि पिछली बार भी जब मुझे जहाँ तक है पता चला था तो 400 पद के आसपास आई होप की उम्मीद थी, लेकिन पद मैं कंसीडर नहीं कर सकता कि कितने होंगे, लेकिन पद आई होप की बहुत अच्छे आने वाले हैं इस बार। तो बस ये कहना चाहूँगा कि पद कितने आ रहे, वैकेंसी कब आ रही, ये तो एक अलग मुद्दा है। लेकिन मान लीजिए अगर आपके सामने 15 दिन बाद, 20 दिन बाद नोटिफिकेशन आ जाता है, तो क्या आप उसके लिए अभी से परिपक्व हैं? तो मैं यही कहना चाहूँगा कि वैकेंसी तो आएगी, लेकिन अच्छे पदों के साथ आए, ये भी अच्छी बात है। लेकिन सबसे बड़ी चीज़ है कि उस पद को हासिल करने के लिए आप अपने आप को काबिल बनाइए, सबसे बड़ी चीज़। और आप लोगों से यही रिक्वेस्ट करूँगा कि आप छुट्टी से भी सब लोग वापस आ गए हैं, तो अपनी पढ़ाई निरंतरता के साथ शुरू कर दें, क्योंकि आने वाले नब्बे दिन यानी सितंबर, अक्टूबर और नवंबर, तो आने वाले ये तीन महीने आपको अपनी मंजिल तक पहुंचाने के लिए बहुत अहम होने वाले हैं। तो ये तो थी पीएससी की खबर से रिलेटेड कि दिसंबर तक, नवंबर दिसंबर तक आई होप की जो नोटिफिकेशन है वो जारी हो जाएगा। लेकिन मुझे उम्मीद है कि अगर ये नौ सितंबर का फैसला पक्ष में होता है तो आई होप कि जल्दी नोटिफिकेशन आ जाएगा। आगे बात, जैसा आप यहाँ पे एक और ये वैकेंसी देख पा रहे हो कर्मचारी चयन आयोग के बारे में, तो एक बार आप इसको पढ़ लेना। आगे बात करते हैं व्यापम की, जो मैंने पिछले वीडियो के माध्यम से बताया था कि 10 सितंबर तक जारी हो सकता है, क्योंकि पहले खबर ये उड़ रही थी कि व्यापम बंद होने वाला है, व्यापम बंद होने वाला है, लेकिन व्यापम के नियमों में 16 नए नियम जो हमने पिछली वीडियो के माध्यम से आपको बताए थे कि ऐड कर दिए गए हैं, 16 नियमों में परिवर्तन किया गया है, तो नाम भली परिवर्तन हो जाए तो इस तरह से 10 सितंबर तक जो भी पिछला डाटा है उन्हें क्लियर करना है, तो 10 सितंबर तक रिजल्ट आई होप कि आराम से 10 दिसंबर के पहले ही, सितंबर के पहले ही आ जाना चाहिए। तो जी अभी मैं खबर को एक बार और आपको पढ़ के सुना देता हूँ कि स्कूल शिक्षा विभाग को शिक्षकों के खाली पदों जल्द ही निजात मिल सकती है। वह है कि प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड द्वारा ली गई शिक्षक पात्रता परीक्षा की मेरिट लिस्ट 10 सितंबर तक जारी हो सकती है। नए शिक्षक सितंबर तक स्कूलों में ज्वाइन भी कर सकते हैं। अभी वर्तमान में स्कूल शिक्षा मंत्री प्रभुराम चौधरी के निर्देश पर लोक शिक्षक शिक्षण संचालनालय ने पीईबी को पत्र लिखा है। मेरिट सूची जारी होने के बाद ही संचालनालय शिक्षकों की भर्ती भर्ती प्रक्रिया शुरू कर देगा। पीईबी ने स्कूल शिक्षा विभाग में उच्च माध्यमिक शिक्षक के लिए सत्रह हज़ार और ट्राइबल के स्कूलों के लिए बाईस सौ पदों के लिए दिसंबर में परीक्षा आयोजित की थी। दिसंबर से दूसरा दिसंबर दिसंबर आने वाला है और रिजल्ट नहीं दे पाए अभी तक। वो अटकने का कारण भी आप लोगों को बताया था, दस परसेंट सवर्ण आरक्षण का होना और भी विकलांगों के नियमों में परिवर्तन होना, मेरिट सूची जारी होने के बाद भी फिर से उन्होंने वापस ली। तो ये सब बहुत नियमों में छेड़छाड़ होती है। उच्च माध्यमिक शिक्षा के लिए दो लाख बीस हज़ार उम्मीदवारों ने आवेदन दिए थे। तो ये न्यूज़ है। मेन चीज़ ये है कि शिक्षा पात्रता भर्ती परीक्षा आपके साथ दस सितंबर तक इसका रिजल्ट जारी हो सकता है। तो आप लोगों से यही कहूँगा, पीएससी से रिलेटेड है या अभी एक और मुझे खबर मिली थी कि एमपीएसआईओ सर कांस्टेबल की वैकेंसी आने वाली या नहीं आने वाली। तो अगर नियमों में परिवर्तन पूरे हो चुके हैं, अभी ऐसी कोई न्यूज़ अपने पास नहीं है कि भाई ये बोल रहे हैं कि नहीं अभी एमपीएसआई की और कांस्टेबल की भी भर्ती परीक्षा आ जाएगी, लेकिन आई होप कि नवंबर के बाद से पूरी प्रोसेस रेगुलर हो सकती है, क्योंकि सरकार बदली, कहीं ना कहीं इसे भी समय मिल गया इतने दिन का। तो अब अगर ये डिले करते हैं तो ये किसी कारणवश से नहीं, ये जानबूझ कर डिलीट कर रहे हैं। मान लीजिए नई सरकार है, इन्होंने सरकार का बहाना लाया, नई सरकार आती है तो थोड़ी सा समय चाहिए होता है, तो ठीक है आपको भैया आठ महीने नौ महीने का समय मिल गया, लेकिन अब इन्हें वैकेंसी लानी चाहिए, बहुत समय हो चुका है, इतना डिले बहुत होता है। तो आई होप कि नवंबर से रेगुलर वैकेंसी होनी चाहिए।
अगर आपको पढ़ाई जैसे MPPSC की जो भी तैयारी कर रहे हो, MPSI की कर रहे हो, व्यापम की कर रहे हो या रेलवे से रिलेटेड एनटीपीसी की या पटवारी की किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हो, अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो आप IND ACADEMY के व्हाट्सएप ग्रुप से या टेलीग्राम ग्रुप के माध्यम से पूछ सकते हैं। या आपने वीडियो देखा हो, अगर आपको वहाँ पे भी कोई डाउट आता है तो चैनल में कमेंट बॉक्स के माध्यम से आप उसको बता सकते हैं। तो दोस्तों, आप लोग IND ACADEMY के फेसबुक ग्रुप, इंस्टाग्राम ग्रुप या व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप के माध्यम से जुड़कर सभी वीडियो की पीडीएफ भी ले सकते हैं और कुछ नए तथ्य भी आप लोगों को वहाँ प्रोवाइड किए जाएंगे, तो आप उनसे जुड़ सकते हैं। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching, have a good day.